जय हिंद दोस्तों, welcome back to Jobteria. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत वेलकम, बहुत बहुत स्वागत करते हैं। BPSC TEACHER SALARY से संबंधित यहाँ पे बड़ी अपडेट जो है आपको देने जा रहा हूँ दोस्तों। यानी आपको अगर TRE 3.0 में आपका सिलेक्शन हो गया है या फिर आप जो है TRE 4.0 का जो है प्रिपरेशन कर रहे हैं और बिहार में बीपीएससी टीचर बनना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको मन में जिज्ञासा ज़रूर होगी कि आपको जो है सैलरी जो है बिहार में किस तरह है टीचर की। तो बता दें दोस्तों, इस वीडियो में आपको ए टू जेड सारे इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं और ये अपडेटेड जो है आपका सैलरी के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन है, जो अभी रिसेंटली जो है बिहार में किस तरह से जो है चल रही है। यानी अगर बात करें बेसिक पे कितना रहेगा, DA, HRA, NPS कितना जो है आपको मिलने वाला है, ये तमाम तरह की चीज़ें जो है इस वीडियो में जानने को मिलेगी। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। और बता दें दोस्तों, TRE 4.0 का जो है वैकेंसी बहुत जल्द जो है आने वाली है और उसका रोस्टर पे जो है काम हो रहा है अब, और बहुत जल्द जो है आपको बम्पर भर्तियाँ आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का जो है नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। देखिए, सबसे पहले बात करें तो आपकी जो, जो आपकी सैलरी जो देखने को मिलेगी, अगर हम कक्षा सिक्स टू एट की अगर बात करें तो देखिए बेसिक पे जो आपको यहाँ पे मिलने जा रहा है, चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट के टीचर क्यों ना हो, कि कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना पढ़ाते हो, सबके लिए इक्वल ही रहने वाला है। तो बेसिक पे जो है आपका 28,000 यहाँ पे रहेगा और आपको डीए मिलेगा। कितना का डीए मिलेगा? 50% का यहाँ पे आपको डीए यहाँ पे मिलने वाला है दोस्तों। और जिसका अगर 50% अगर इसमें आपको निकालेंगे, इसका अट्ठाईस हज़ार का 50% निकालिएगा तो आपका निकल के आएगा 14,000। इसी तरह अगर बात करें एचआरए की, तो एचआरए जो है ग्रामीण में जो है 4% मिलता है और इसका अगर 4% आप निकालते हैं तो आपको एक हज़ार एक सौ बीस रुपये जो है आपको एचआरओ मिलेगा। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, अगर आप बिहार में टीचर बन रहे हैं तो मैक्सिमम कैंडिडेट को जो है जो आपका ग्रामीण एरिया में ही आपको जो है स्कूल में जो पढ़ाना होगा, तो वही हम यहाँ पे रखे हैं। आपका एचआरए जो है 4% मिलती है ग्रामीण इलाकों में, शहरी में थोड़ा सा बढ़ जाती है। तो हम लोग बेसिक जो है यही लेके चलेंगे कि ग्रामीण में जो है आपको 4% मिलेगी। उसके तहत अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक हज़ार बीस, एक हज़ार एक सौ बीस रुपये जो है आपको एचआरए यानी हाउस जो है रेंट जो दिया जाता है वो आपको यहाँ पे मिलने वाला है।
यानी हाउस हाउस रेंट अलाउंसेस जो है आपको मिलने वाला है। फिर एमए की बात करें तो ये आपको जो है वन थाउज़ेंड का जो है एमए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इस तरह टोटल को अगर यहाँ पे हम लोग समअप करते हैं तो टोटल जो है आपका यहाँ पे बनता है forty four thousand one hundred twenty rupees. ये आपका टोटल जो है यहाँ पे निकल के आएगा। इसके बाद अगर बात करें तो आपका नेक्स्ट आता है, आपकी सेगमेंट आता है एनपीएस डिडक्शन। देखिए उतने सैलरी में से कुछ आपका डिडक्शन भी होगा, कटौती भी सैलरी में से की जाएगी, जो कुछ इस प्रकार रहेगी। बयालीस सौ रुपये जो है आपको यहाँ पे डिडक्शन होगा एनपीएस के थ्रू। एनपीएस मतलब नेशनल पेंशन स्कीम के तहत जो है आपकी यहाँ पे बयालीस सौ रुपये की कटौती होगी, जिसमें ten percent of BA plus DA मिला के जो है आपको यहाँ बयालीस सौ रुपये की जो है डिडक्शन होगा आपकी सैलरी में। उसके बाद जीआईएस में जो है तीस रुपये की जो है यहाँ पे डिडक्शन की जाती है। इस तरह से अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो टोटल जो आपका डिडक्शन निकल के आता है वो four thousand two hundred thirty rupees आपका जो है डिडक्शन सैलरी में होगा। यानी आपको इन हैंड सैलरी की अगर बात करें तो आपका जो है यहाँ पे forty four thousand one hundred twenty rupees minus कर देंगे four thousand two hundred thirty rupees से, तो आपको जो है thirty nine thousand eight hundred ninety rupees जो है आपको यहाँ पे इन हैंड सैलरी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद अगर बात करें आपका जो total amount of in N P S वाला, तो ये भी आपको जानना ज़रूरी है। तो देखिए total amount in N P S जिसमें आपका बयालीस सौ रुपये तो वहाँ पे डिडक्शन हुआ है, फिर आपका जो है फोर्टी परसेंट बी ए और डी ए में से जाएगा। तो इस तरह से आगे इसका अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो बयालीस सौ प्लस यहाँ पे जो है five thousand eight hundred eighty rupees total अगर ऐड कर देते हैं तो आपका टेन थाउजेंड एट्टी रुपीज़ का जो है total amount in N P S जो है आपको यहाँ पे मिलेगा। और इसके तहत अगर आप यहाँ पे पूरे समराइज़ करते हैं और यहाँ पे सारी चीज़ों को अगर देखते हैं तो आपको कट छट के जो बोला जाता है ना, टोटल सैलरी पर पर मंथ की अगर बात करते हैं तो वो आपकी यहाँ पे बनती है। देखिए यहाँ पे टोटल कीजिएगा, जैसे कि यहाँ पे हम लोग टोटल करेंगे thirty nine thousand eight hundred ninety rupees. ये जो आपका इन हैंड सैलरी जो था प्लस ये जो आपका यहाँ पे अगर देखेंगे टेन थाउजेंड एट्टी रुपीज़ जो कि आपकी यहाँ से कटौती की जा रही है, तो ये एक तरह से आपको जो है एक तरह से जो पेंशन जो आपको जो जैसे आप रिटायर्ड होते हैं तो उस समय जो आपकी जो यहाँ पे सैलरी आपको देखने को मिलेगी इतने रुपीज़, तो ये आप ही के अकाउंट में जाता है। हालांकि कोई घबराने वाली बात नहीं है, लेकिन आपको इस तरह से समअप करते हैं तो टोटल जो सैलरी पर मंथ की अगर बात करें तो forty nine thousand nine hundred seventy rupees जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी।
तो देख सकते हैं अच्छी खासी जो है बिहार सरकार जो है यहाँ पे बीपीएससी टीचर के थ्रू जो है सैलरी यहाँ पे प्रोवाइड कर रही है। ऐसे में जो है तमाम अभ्यर्थीगण जिनका जो है TRE 3.0 में सिलेक्शन हो गया उनको तो इतना मिलेगा, लेकिन जिनका किसी कारणवश एक दो मार्क्स से रह गया है तो बिल्कुल आप लोग जो है यहाँ पे डिमोटिवेट ना हो। बम्पर भर्तियाँ TRE 4 के फॉर्म में आ रही है, TRE 4.0 के फॉर्म में निकाली गई जाएगी। बहुत जल्द इसका नोटिफिकेशन जारी होगा, तो और एक बड़ा मौका आपका वेट कर रहा है। और बता दें जिन कैंडिडेट का जो है स्टेट क्वालिफाई हो गया है या फिर सीटेट जो क्वालिफाई जो है किए हुए हैं या फिर इस बार का फॉर्म भरे हुए हैं, तो बिल्कुल आपको नया भर्ती में भी जो है जो है मौका भी दिया जाएगा। यानी आपका सीटेट नया वाला जो दिसंबर 15 में जो कंडक्ट हो रही है उसमें भी वो वाले कैंडिडेट को भी जो है TRE 4.0 में बैठने का मौका मिलेगा और स्टेट जो उन्होंने क्वालिफाई कर लिया उनको तो मिलेगा ही मिलेगा। तो बड़ी मौका आपका इंतज़ार कर रही है न्यू ईयर्स में, तो ज़रूर जो है ये आपको इसको ग्रैब करना चाहिए। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.